Hello everyone, MedicoPharma Lectures के हिंदी वर्जन में मैं सुनील कुमार शाह आप सभी का स्वागत करता हूं। आज का जो हमारा टॉपिक होगा वो pharmaceutical इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री सब्जेक्ट से लिया गया है, जिसमें हम लोग limit test पे डिस्कशन करेंगे। तो हम लोगों ने पहले ही limit test का जो इंट्रोडक्टरी पार्ट होता है वो कंप्लीट कर दिया है। उसके साथ साथ limit test for chloride and limit test for sulphate को भी हम लोग ने स्टडी कर लिया है। तो अगर आपने मिस कर दिया है इन लेक्चर्स को तो आप लोग हमारे चैनल पे जाइए और हमारे चैनल पे एक pharmaceutical इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री कह के English version as well as Hindi version का प्लेलिस्ट है, उसमें आपको सारे वीडियो मिल जाएंगे। तो आप वहां पे एक्सेस कर सकते हैं और देख सकते हैं, स्टडी कर सकते हैं। ठीक है, तो आज का जो हमारा लेक्चर है वो limit test पे है, जिसमें हम लोग limit test for iron पे डिस्कस करेंगे आज। ठीक है, तो iron जो है ये किस टाइप का इंप्योरिटी है? तो ये जो है क्यूमुलेटिव इंप्योरिटी है। What does it mean? इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब यह होता है कि it will not show any immediate adverse effect. जब आप आ, कभी भी लेते हैं इसको तो इमीडिएट एडवर्स इफेक्ट नहीं दिखाएगा, लेकिन अगर आप प्रोलॉन्ग टाइम के लिए बहुत दिनों तक लेते रहें, even in a small quantity, then it can show toxicity, तब ये toxicity दिखा सकता है। ठीक है, और दूसरा प्रॉब्लम यह है ये इजिली अवेलेबल होता है हमारे बहुत सारे pharmaceutical प्रिपरेशन में। ठीक है, जनरली ये जो हम लोग pharmaceutical प्रिपरेशन में सोल्वेंट यूज करते हैं वहां से आता है या रिएक्शन वेसल से आता है जो कि iron से बने हुए होते हैं। तो ठीक है, तो अगर ये इंप्योरिटी हमारे pharmaceutical प्रिपरेशन में है तो क्या करेगा, क्या प्रॉब्लम क्रिएट करेगा? तो if present in large quantity in pharmaceutical preparation then what type of problem it is going to cause. तो बेसिकली ये दो प्रॉब्लम करता है। एक ये क्या करेगा, इंटरफेयर करेगा therapeutic value of the drug से, जिसमें क्या करेगा, therapeutic वैल्यू जो होता है ड्रग का उसको डिक्रीज कर देगा, उसको कम कर देगा। ठीक है, तो जिस कारण से हम लोग उस ड्रग को लेते हैं, वो जो ड्रग का काम है, वो जो फंक्शन करता है, उसका जो फार्माकोलॉजिकल एक्शन होता है, उसमें कुछ कमियां आ सकती हैं। और दूसरा प्रॉब्लम क्या है, ये क्रिएट करता है technical problems during drug formulation. अगर आप ड्रग फॉर्मुलेशन करने जा रहे हैं तो ये क्या करेगा, इंप्योरिटी आप तो जो फॉर्मुलेशन में जो एक्सिपिएंट यूज होते हैं तो ये एक्सिपिएंट से इंटरेक्ट कर लेगा या हो सकता है ड्रग से भी इंटरेक्ट कर ले, और जिसके चलते टेक्निकल इश्यू होगा। तो जो जैसा आप फॉर्मुलेशन बनाना चाहेंगे वैसा फॉर्मुलेशन नहीं बन पाएगा। ठीक है, इसीलिए हम लोग को limit test for iron करना पड़ता है। ओके, अब आ जाइए इसके प्रिंसिपल के बारे में। ठीक है, तो इसके लिए हम लोग दो नेस्लर सिलेंडर लेंगे, एक सैंपल नेस्लर सिलेंडर मार्क करेंगे और दूसरे में Standard नेस्लर सिलेंडर मार्क करेंगे। तो सैंपल वाले में सैंपल को ऐड करेंगे उसके साथ साथ हम लोग thioglycolic acid जो कि रिएजेंट है हमारा उसको ऐड करेंगे और इसके साथ साथ हम लोग citric acid को भी ऐड करते हैं। ठीक है, तो ये जो सैंपल में अगर Iron है वो एफ ई टू फॉर्म में, फेरस फॉर्म में या फेरिक फॉर्म में, तो एफ ई टू अभी फिलहाल लेके चलते हैं। और ये जो thioglycolic acid है ये दोनों रिएक्ट करेंगे citric acid के प्रेजेंस में और क्या बनाएंगे, फेरस थायोग्लाइकोलेट कॉम्प्लेक्स। तो ये जो फेरस थायोग्लाइकोलेट कॉम्प्लेक्स है ये alkaline media के प्रेजेंस में यानी एन एच थ्री के प्रेजेंस में pink/purple colour देगा, जिसको हम लोग क्या बोलेंगे, सैंपल कलर बोलेंगे। ठीक है, अब आ जाइए सिमिलरली Standard नेस्लर सिलेंडर में हम लोग फेरस अमोनियम सल्फेट जो है, जो हमारा Standard है उसको ऐड करेंगे। ठीक है, और इसमें भी हम लोग क्या करेंगे, thioglycolic acid को ऐड करेंगे। तो ये जो फेरस अमोनियम सल्फेट है उसमें एफ ई फेरस और ये thioglycolic acid और प्लस citric acid के प्रेजेंस में, इसमें भी हम लोग क्या करेंगे, citric acid ऐड करेंगे। ये क्या बनाएगा, फेरस थायोग्लाइकोलेट, जो कि ammonia के प्रेजेंस में pink/purple colour प्रोड्यूस करेगा और उस pink/purple colour जो होगा उसको हम लोग Standard कलर बोलेंगे। और ये जो Standard कलर है और सैंपल कलर जो प्रोड्यूस्ड हुआ है उन दोनों को हम लोग कंपेयर करते हैं। तो यही है basic principle involve in limit test for iron. इसमें हम लोग ammonia क्यों रखते हैं, सुनिए इसमें होता क्या है एक्चुअली, ammonia क्यों ऐड करते हैं इसको हम लोग डिटेल में देखेंगे। लेकिन यहाँ पे क्या होगा, ये जो फेरस थायोग्लाइकोलेट है ये न्यूट्रल मीडिया में एंड, uh, एसिडिक मीडिया में कलरलेस होता है, लेकिन ये alkaline media में ही pink/purple colour को प्रोड्यूस करता है। ठीक है, इसीलिए हम लोग ammonia रखते हैं ताकि मीडिया को या सॉल्यूशन को हम लोग क्या बना सकें, अल्कलाइन बना सकें। और हम लोग citric acid क्यों ऐड करते हैं, तो citric acid हम लोग इसलिए यूज करते हैं ताकि ये क्या करे, प्रिवेंट कर दे प्रिसिपिटेशन ऑफ iron को। So it will prevent the precipitation of iron as its hydroxide when ammonia is added. तो इसका मतलब क्या होता है कि ये जो हम ammonia ऐड करते हैं, ये ammonia जो हमारा Iron है उसको प्रिसिपिटेट कर देता है हाइड्रोक्साइड फॉर्म में, और जिसके चलते क्या होता है, जो हमारा Iron जो था वो क्या होता है, अवेलेबल नहीं हो पाता है thioglycolic acid के साथ रिएक्शन करने के लिए, जिसके चलते फेरस थायोग्लाइकोलेट कॉम्प्लेक्स नहीं बनता है और हमारा कलर जो होता है वो प्रोड्यूस नहीं हो पाता है। ठीक है, इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, citric acid को ऐड करते हैं ताकि ये citric acid ये प्रिसिपिटेट जो है उसको सोलुबलाइज करके उसको फॉर्म नहीं होने देता है, और इस तरह से जो हमारा Iron है वो टोटली अवेलेबल होता है thioglycolic acid के साथ रिएक्ट करने के लिए। ठीक है, कि रिएक्शन जो है हम लोग बाद में देखेंगे डिटेल में। तो ये हो गया हमारा बेसिक प्रिंसिपल जो कि आपको लिखना है। अब हम लोग इसको लिखेंगे कैसे, एग्जाम में आया तो, तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, पहले एक टॉपिक का नाम देंगे, जैसे limit test for iron, या आप दे सकते हैं iron limit test. उसके नीचे आप लिखिएगा प्रिंसिपल, और प्रिंसिपल के बाद में हम लोग इसको स्टार्ट करेंगे। तो एक फॉर्मेट है, Standard फॉर्मेट है, जो कि मैंने पहले भी बताया है कैसे लिखना है, तो ठीक उसी तरह से आपको लिखना है। ओके, तो कैसे लिखेंगे? The limit test for iron is based upon the reaction between ferrous ion and thioglycolic acid in presence of citric acid. तो हमने जो भी देखा है उधर वही लिखना है। To produce ferrous thioglycolate complex which will give और प्रोड्यूस रेड और डीप पर्पल कलर या pink purple colour in presence of ammonia और इन alkaline media. ठीक है, okay. So the colour produced, the colour produced by sample is compared with that of a standard, standard color or standard which is produced by a specific amount of a standard ferrous ammonium sulfate. ठीक है, तो ये जो फेरस एमोनियम सल्फेट है वो क्या है, हमारा Standard है। और इसमें और क्या मेंशन करेंगे, अंडर सेम रिएक्शन कंडीशन, क्योंकि रिएक्शन कंडीशन जो है वो सेम होना चाहिए। अब आ जाइए इसके रिएक्शन हम लोग लिखते हैं। ठीक है, तो रिएक्शन में हम लोग क्या करेंगे, पहले सैंपल रिएक्शन लिखेंगे। ठीक है, तो इसमें जो पहला है हमारा फेरस या पी प्लस टू रिएक्ट करेगा thioglycolic acid से, तो C double O H C H two S H, तो दो मॉलिक्यूल लगते हैं जो कि रिएक्ट करेंगे। और हमको इसको रिएक्शन कैसे लिखेंगे, सी डबल ओ एच, देखिए जैसे लिख रहा हूं वैसे लिखिए, और दूसरा जो मॉलिक्यूल होगा वो जस्ट अपोजिट तरह से लिखना है, S H two C H two C double O H. ठीक है, और इसके सेंटर में आप क्या करेंगे, ये जो फेरस है उसको दीजिए। अब क्या कीजिए, ये जो दोनों हाइड्रोजन है कार्बोक्सिलिक ग्रुप का उसको हटा दीजिए और Iron से बॉन्ड बना दीजिए। तो ये दो कोवैलेंट बॉन्ड हो गए। और ये जो सल्फर है इस पे क्या होता है, लोन पेयर होता है। ये दोनों लोन पेयर क्या करेंगे, सल्फर उसको Iron के साथ शेयर करेंगे, तो ये हो गया हमारा दो कोऑर्डिनेट बॉन्ड। ठीक है, तो ये जो बना ये हुआ हमारा कॉम्प्लेक्स। ठीक है, और ये क्या करता है, ammonia के प्रेजेंस में यानी alkaline media के प्रेजेंस में रेड और डीप पर्पल कलर को प्रोड्यूस करता है। ठीक है, तो इसका चलिए हम लोग वर्ड में नेमिंग कर दे। आप लोग नेमिंग कीजिएगा नहीं तो आपके मार्क्स जो हैं वो रिड्यूस हो जाएंगे। तो इसको लिखेंगे ferrous ion, ये क्या हुआ, thioglycolic acid जो हमारा रिएजेंट है, यहाँ पे citric acid होगा। ये क्या हुआ, फेरस थायोग्लाइकोलेट कॉम्प्लेक्स हो गया। ठीक है, तो ये हो गया हमारा सैंपल रिएक्शन। अगर फेरिक भी है तो, क्योंकि Iron फेरस फेरिक दोनों फॉर्म में अवेलेबल है, तो अगर फेरिक फॉर्म में है तो क्या होगा, तो उस समय में क्या होगा, ये जो thioglycolic acid है हमारा, इसका दो मोलिक्यूल क्या करता है, आप देखिए ऐसे ही फॉर्म में लिखिएगा S H C H two C double O H. तो ये जो हाइड्रोजन है सल्फर के साइड में, एस एच ग्रुप के साइड में, ये दोनों हाइड्रोजन बाहर निकल जाते हैं और ये क्या बनाता है, ये इसे एस एच के बीच में बॉन्ड बनेगा और ये टू नेसेंट हाइड्रोजन जो हैं वो निकल जाएंगे। तो ये होगा हमारा नेमिंग कीजिए तो thioglycolic acid, और ये हो गया डाइसल्फाइड ग्लाइकोलिक एसिड, और ये हमारे नेसेंट हाइड्रोजन हो गए। ठीक है, अब अगर हमारे सैंपल में Iron फेरिक फॉर्म में अवेलेबल है तो उसको क्या होगा, वो रिड्यूस हो जाएगा फेरस में in presence of this nascent hydrogen. ठीक है, इसलिए आपको चिंता करने की बात नहीं है कि अगर हमारे पास फेरिक है सैंपल में तो क्या होगा। ठीक है, अब आ जाइए Standard रिएक्शन, जो कि सेम सैंपल रिएक्शन की तरह होगा। तो इसमें हमारा एक ही होगा, फेरस लिखेंगे इधर, फिर हम लोग क्या लिखेंगे, उसी की तरह thioglycolic acid दो मोलिक्यूल रिएक्ट करेंगे citric acid के प्रेजेंस में और क्या बनाएंगे, ऐसे ही C double O H C H two S H लिखिए और अपोजिट डायरेक्शन में, जैसे कि मैंने आपको बताया था C H two C double O H. ठीक है, और यहाँ पे बीच में क्या लिखेंगे, एफ ई प्लस ओ के एच छूट गया था। अब यहाँ से आप दोनों ओर से हाइड्रोजन निकाल देंगे तो माइनस माइनस हो जाएगा और ये दो बॉन्ड बनेंगे। देखिए उधर से हट गया, ऑक्सीजन बना दिया और इधर से ऑक्सीजन Iron के साथ बॉन्ड बनाएगा, तो ये दो हमारे कोवैलेंट बॉन्ड हो गए। और ये जो सल्फर के पास लोन पेयर है वो Iron के साथ शेयर करेगा और कोऑर्डिनेट बनेंगे, कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनेंगे दो, और ये हो गया हमारा, ये हो गया हमारा कॉम्प्लेक्स। और ये ammonia के प्रेजेंस में pink/purple कलर देगा। अब नाम इसका लिख देते हैं वर्ड में, तो ये हो गया फेरस अमोनियम सल्फेट है, ये thioglycolic acid है। ठीक है, और यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे, citric acid, और ये हो गया, अ, फेरस थायोग्लाइकोलेट कॉम्प्लेक्स। ठीक है, और यहाँ पे ammonia हो गया। ठीक है, अब आज ये हम लोग नोट्स को मेंशन करते हैं। ठीक है, तो जनरली एक क्वेश्चन आता है, why citric acid is used in limit test for iron. ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछता है। ठीक है, तो क्यों यूज करते हैं citric acid को? तो citric acid is used to prevent the precipitation of precipitation of iron as its hydroxide when ammonia is added.
तो इसका मतलब क्या होता है कि ये जो हम ammonia ऐड करते हैं, ये ammonia जो हमारा iron है उसको प्रिसिपिटेट कर देता है हाइड्रोक्साइड फॉर्म में, और जिसके चलते क्या होता है, जो हमारा iron जो था वो क्या होता है, अवेलेबल नहीं हो पाता है thioglycolic acid के साथ रिएक्शन करने के लिए, जिसके चलते फेरस थायोग्लाइकोलेट कॉम्प्लेक्स नहीं बनता है और हमारा कलर जो होता है वो प्रोड्यूस नहीं हो पाता है। ठीक है, इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, citric acid को ऐड करते हैं ताकि ये citric acid ये प्रिसिपिटेट जो है उसको सोलुबलाइज करके उसको फॉर्म नहीं होने देता है, और इस तरह से जो हमारा iron है वो टोटली अवेलेबल होता है thioglycolic acid के साथ रिएक्ट करने के लिए। ठीक है, ठीक है, तो इसका रिएक्शन कैसे क्या लिखेंगे, इसका रिएक्शन लिखेंगे ammonia क्या करता है वाटर के साथ, जब ammonia ऐड करेंगे तो वाटर के साथ रिएक्ट करके अमोनियम हाइड्रोक्साइड बनाएगा, और यह जो अमोनियम हाइड्रोक्साइड है ये iron के साथ जो हमारा सैंपल में है वो फेरस या फेरिक फॉर्म में है, तो उसके साथ अगर रिएक्शन करेगा तो क्या बनेगा, फेरस हाइड्रोक्साइड या FeOH2 या फेरिक हाइड्रोक्साइड या FeOH3। अब इस रिएक्शन को वर्ड में लिखते हैं तो ये हो गया ammonia, दिस इज वाटर, ये हो गया अमोनियम हाइड्रोक्साइड। ठीक है, और ये फिर से लिखेंगे अमोनियम हाइड्रोक्साइड जो कि रिएक्ट कर रहा है हमारा फेरस से या फेरिक से, और ये बना रहा है क्या, फेरस हाइड्रोक्साइड या FeOH2 को फेरस हाइड्रोक्साइड बोलते हैं, एंड ये जो FeOH3 है उसको क्या बोलेंगे, फेरिक हाइड्रोक्साइड। और हम लोग क्या लिखेंगे, ऐसे मिडिल ब्रैकेट दीजिए और इसमें इधर लिखिएगा कि citric acid solubilize these precipitate, that's why we use citric acid in limit test for iron. ठीक है, अब एक, एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछता है limit test for iron में कि why ammonia is used in limit test for iron. ठीक है, तो इसमें हम लोग क्या लिखेंगे, ammonia that is NH3 is used in और is added to make the solution या मीडिया अल्कलाइन, बिकॉज, क्यों, because ferrous thioglycolate complex will produce और give pink purple colour in, in alkaline media and remains colorless, colorless in acidic और न्यूट्रल मीडिया। तो अगर एसिडिक मीडिया हो या न्यूट्रल मीडिया हो तो ये कलर प्रोड्यूस नहीं करेगा, लेकिन अल्कलाइन मीडिया में ही ये जो कॉम्प्लेक्स है कलर प्रोड्यूस करता है, इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, ammonia को ऐड करते हैं। तो इसका रिएक्शन कैसे लिखेंगे, ferrous react with two molecule of thioglycolic acid, ऐसे ही लिखिएगा, यहाँ पे citric acid के प्रेजेंस में होगा। तो इसको रिएक्शन में हाँ, सी डबल ओ एच ऊपर, सी एच टू एस एच इधर, जब दूसरा मॉलिक्यूल लिखिएगा तो जस्ट अपोजिट लिखिएगा और बीच में iron दीजिए, और ये जो हाइड्रोजन है दोनों कार्बोक्सिलिक ग्रुप के, इसको आप क्या कीजिए, रिमूव कर दीजिए एक एक करके और बॉन्ड बना दीजिए Iron के साथ। और जो सल्फर के पास लोन पेयर जो है वो Iron के साथ शेयर कर लेगा। तो इसका नाम वर्ड में लिख लीजिए, ये फेरस हो गया, ये thioglycolic acid हो गया, ये फेरस थायोग्लाइकोलेट कॉम्प्लेक्स हो गया, ठीक है। तो ये जो फेरस थायोग्लाइकोलेट कॉम्प्लेक्स है इसको अगर हम लोग एक्सपोज करते हैं एसिडिक या न्यूट्रल मीडिया के साथ, या अगर हम लोग इसको एक्सपोज करते हैं alkaline media में, तो क्या होगा? तो अगर एसिडिक न्यूट्रल मीडिया है तो ये कलरलेस दिखाएगा और alkaline media है तो pink/purple कलर दिखाएगा। तो इसीलिए हम लोग ammonia को ऐड करते हैं ताकि हम लोग pink/purple कलर देख सकें। अच्छा, अब आ जाइए हम लोग प्रोसीजर के बारे में देखें, ठीक है। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, दो नेस्लर सिलेंडर लेंगे, एक को Standard मार्क करेंगे और दूसरे को सैंपल मार्क करेंगे। तो ये जो Standard है उसमें हम लोग क्या करेंगे, 2 M L of standard ferrous ammonium sulphate को क्या करेंगे, ऐड करेंगे, ठीक है। और हमारे जो सैंपल नेस्लर सिलेंडर है उसमें हम लोग क्या करेंगे, डिजॉल्व करेंगे specific quantity of, dissolve specific quantity of sample in 25 M L of distilled water, ठीक है। और जो हमारा जो Standard है उसमें भी हम लोग क्या करेंगे, उसको भी हम लोग डाइल्यूट करेंगे with 25 M L of distilled water के साथ, ठीक है। अब इसके बाद में हम लोग क्या करेंगे, 2 M L of 20% weight by volume of citric acid को हम लोग ऐड करेंगे दोनों नेस्लर सिलेंडर में, 2 M L of 20% weight by volume of citric acid. उसके बाद में हम लोग क्या करेंगे, 0.1 M L of thioglycolic acid जो है उसको हम लोग ऐड करेंगे दोनों नेस्लर सिलेंडर में, ठीक है। उसके बाद में हम लोग इस जो सॉल्यूशन बनेगा उसको हम लोग क्या करेंगे, अल्कलाइन बनाएंगे, make solution alkaline by adding ammonia, ठीक है। और इसको हम लोग चेक करेंगे लिटमस पेपर से, ठीक है, कि ये अल्कलाइन हुआ है कि नहीं हुआ है। और इसके साथ साथ इसको हम लोग जो वॉल्यूम है उसको हम लोग क्या करेंगे, मेकअप करेंगे 50 एम एल तक, या आप लोग ऐसे बोल सकते हैं dilute to 50 M L with distilled water और make up the volume up to 50 M L with distilled water. और इसको हम लोग क्या करेंगे, कुछ देर के लिए छोड़ देंगे, allow to stand for few minutes, जिसके दौरान Standard नेस्लर सिलेंडर में Standard pink/purple colour produce होगा और सैंपल नेस्लर सिलेंडर में सैंपल pink/purple colour produce होगा, जिसको हम लोग क्या करेंगे, कंपेयर करेंगे, ठीक है। ये हो गया प्रोसीजर। तो हम लोग एग्जाम में इसको कैसे लिखेंगे, इसको दो टेबल बनाएंगे, एक का एक और Standard लिखेंगे और दूसरा और सैंपल लिखेंगे, और जो भी पॉइंट हमने स्टडी किया है उसको एक एक करके लिखेंगे, जो भी पॉइंट हमने देखा है प्रोसीजर में उसको एक एक करके लिखेंगे और हमारा चार्ट एक ऐसा आ जाएगा।
अब आइए रिजल्ट में। तो रिजल्ट में क्या है, if sample colour produced is less than that of standard colour then the sample will pass the limit test for iron. अगर हमारा सैंपल कलर है वह लेस है Standard कलर से तो हमारा जो सैंपल है limit test को क्या कर जाएगा, पास कर जाएगा। लेकिन if sample colour produced is more than that of standard colour then the sample will fail the limit test for iron. अगर हमारा जो सैंपल कलर है अगर वो ज़्यादा है Standard कलर से तो हमारा सैंपल क्या हो गया, फेल कर जाएगा limit test for iron को। ठीक है, तो इसके साथ साथ हम लोग इस लेक्चर के एंड में आ गए। तो हम लोग शॉर्टली एक नया लेक्चर लेके फिर से आएंगे। उस तब तक के लिए thank you, thank you very much for watching my channel. Okay, तो आप लोग जो भी कमेंट या जो भी कुछ होगा आप प्रोवाइड कर सकते हैं, लेकिन अभी के लिए फ़िलहाल मैं आपसे विदा लेता हूँ। Thank you, thank you very much for watching us.